Hello everyone, I welcome to the ArchGenesis. आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव होने वाला है। टॉपिक है additive versus subtractive colour system. आप सभी ने कलर तो देखे हैं, ये कैसे काम करते हैं, इनका फंडा क्या होता है, इस वीडियो में ये समझने की हम लोग कोशिश करेंगे। लास्ट ईयर एक क्वेश्चन पूछा गया था GATE में, क्वेश्चन को देख लीजिए। The triad of a secondary colour is the additive colour system is, पहला option was cyan, magenta and yellow, second option was red, green and blue, third option was purple, green and orange, and the fourth option was magenta, blue and yellow. तो ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा जब पता होगा कि subtractive and additive colour system कैसे काम करते हैं। देखिए, कलर हमारी ज़िंदगी को तो रंगीन बनाते ही हैं, लेकिन ये कलर कैसे बनते हैं ये समझने के लिए हमें दोनों सिस्टम को समझना पड़ेगा। तो स्टार्ट करते हैं additive color system से। इसमें हमारे पास तीन इंपॉर्टेंट कलर होते हैं, रेड, ग्रीन एंड ब्लू, यानी आर जी बी। जैसे कि आपने टीवी या फोन की स्क्रीन में देखा होगा। जब हम इन तीनों को साथ मिलाते हैं तो वो मिलकर व्हाइट कलर बनाता है। ये सिस्टम हमारे स्क्रीन, जैसे कि आपके फ़ोन की स्क्रीन में कलर दिखाता है। Additive कलर का एक और सिंपल एग्जांपल है टीवी स्क्रीन। जब आप अपने टीवी को ऑन करते हैं तो रेड, ग्रीन और ब्लू लाइट कंबाइन होकर आपको सारे कलर दिखा देती है। इस प्रोसेस को हम ऐड करना कहते हैं, इसलिए नाम है additive colour system. Additive colour system black से स्टार्ट होता है और जैसे ही हम कलर ऐड करते जाते हैं तो ये हमें इमेज दिखाई देना स्टार्ट कर देती है, इसलिए आपका फोन की स्क्रीन ब्लैक होती है और जब आप इसको ऑन करते हैं तो डिफरेंट कलर दिखाई देते हैं। अब आते हैं subtractive color system पर। यहाँ हमारे पास तीन मेन कलर होते हैं, cyan, magenta, yellow and black, यानी सी एम वाई के। ये सिस्टम मेनली प्रिंट इंडस्ट्री में यूज किए जाते हैं। जब हम इन तीनों को मिक्स करते हैं तो वो मिलकर ब्लैक कलर बनाता है। इस सिस्टम में हमें रंगों को subtract करना होता है, यानी हम कम करते जाते हैं और इसलिए subtractive color system नाम है इसका। Subtractive कलर का सिंपल एग्जांपल है प्रिंटिंग। जब आप कोई रंगीन तस्वीर प्रिंट करते हैं तो आपको subtractive color system में काम करना होता है। हम सब जानते हैं कि विजिबल लाइट में सेवन कलर्स होते हैं। आपने बचपन में प्रिज्म वाला एक्सपेरिमेंट जरूर किया होगा। तो इमेजिन करो कि आपके सामने जो वॉल है वो रेड कलर की है। अब हो क्या रहा है कि सेवन कलर वॉल पर पड़ रहे हैं in form of visible light, लेकिन रेड को छोड़कर जो बाकी के छह कलर्स हैं, बचे हुए जो छह कलर्स हैं उनको subtract कर लिया गया और आपको सिर्फ रेड कलर ही रिफ्लेक्ट किया गया, जिसे हमारी आई रिकॉग्नाइज करती है और माइंड को सिग्नल भेजती है कि वॉल का कलर रेड है। इसीलिए इस सिस्टम को subtract सिस्टम कहा जाता है। क्यों? सेवन कलर है, छह कलर एब्जॉर्ब कर लिए गए, वन कलर रिफ्लेक्ट कर दिया गया। तो इस वीडियो में हमने देखा कि additive सिस्टम और subtractive color system कैसे काम करता है। दोनों ही सिस्टम अपनी अपनी जगह पर इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हमारी स्क्रीन या फिर हमें प्रिंट निकालना हो तो। अब हम देखते हैं इसकी यूटिलिटी क्या है। देखिए, आप कोई काम कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं और आप मान लीजिए कि सॉफ्टवेयर पर काम कर रहे हैं, टेक एन एग्जांपल फोटोशॉप, तो आपसे पूछता है वो कि आपको सी एम वाई के सिस्टम पर काम करना है या फिर आर जी बी सिस्टम पर काम करना है। तो कैसे काम करेंगे कि आपको पता होना चाहिए कि जो आप बना रहे हैं उसका यूज़ क्या है। अगर आप मान लीजिए एक बैनर बना रहे हैं या रिपोर्ट बना रहे हैं या फिर मान लीजिए ड्राइंग बना रहे हैं आर्किटेक्चर की, उनका प्रिंट होना है, तो प्रिंट के सही कलर किसमें आएंगे? सी एम वाई के सिस्टम में, क्योंकि ये subtractive color system, print निकालना है आपको। अगर मान लीजिए आप फोटोशॉप पर काम कर रहे हैं और आपको प्रेजेंटेशन बनानी है, आपको मान लीजिए कोई मूवी में काम करना है, जो प्रिंट नहीं निकलेगा उसका, जो डिजिटली आप उसको ट्रांसफर करेंगे, तो उसके लिए बेटर होगा आर जी बी सिस्टम। तो I hope ये वीडियो में आपको सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो सही लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for your time. See you, bye bye.